कि इस देश के जो रीड की हटी है किसान मजदूर छोटे दुकांगार वियापारी उस रीड की हटी को तोड़ के तुक्डे करके दो मित्रों को दे दू सर आपने माइक बंद कर दिया माइक बंद कर दिया तर आपने सर इस से होगा क्या जब ये कानून लागू होंगे तो जो इस देश के किसान है इस देश के मजदूर है छोटे वियापारी है इनका धंदा बंद हो जाएगा इन में से किसानों की खेट चली जाएगी किसान को सही दाम नी में लगा छोटे दुकानदारों की दुकान बंद हो जाएगी और सिरफ दो लोग हम और हमारे हम दो और हमारे दो इस देश को चलाएंगे हिंदुस्तान का फूड सिक्योरिटी का सिस्टम है वो नश्ट हो जाएगा और पहली बार सालों बाद एक बार फिर पहली बार हिंदुस्तान के लोगों को भूख से मरना पड़ेगा रूरल एकॉनमी नश्ट हो जाएगी और ये देश रोजगार नहीं पैदा कर पाएगा ये नई चीज नहीं है ये आप मत सोचिए कि ये नया अटेम्ट है पहला अटेम्ट है पहला नहीं है ये काम प्रधान मंत्री ने हम दो हमारे दो के लिए पहले नोट बंदी में शुरू किया था पहली चोट नोट बंदी थी आइडिया किया था गरीबों से किसानों से मज़दूरों से उनका पैसा लो बैंक में डालो और हम दो हमारे दो के जेब में डालो किछ а не किस्माल मीडिय म्रें सेक्टर को खतम कर दिया किसानों को बरबाद का दिया वहां नहीं रुक quel just मुक्ला कि पांच अलग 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 टैक्स है और फिर से उन्हें विचारों पर आक्रमन यए किसानों पर उन्हें मज़दूरों यव्यापारीयों पर आक्रमन फिर करोना आता है करोना के समय मजदूर चिला चिला के कहते हैं हमें बस का टिकेट दे दीजिए हमें ट्रेन का टिकेट दे दीजिए नहीं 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 तुम्हें नहीं मिलेगा तुम पेडल घर जाओगे कल प्रधानमंत्री जी ने अपने भाशन में विपक्ष के बारे में बोला था कि विपक्ष अंदोलन की बात कर रहा है मगर जो क्रिशिक आनून है उनके कॉंटेंट के बारे में और उनके इंटेंट के बारे में कि विपक्ष नहीं बोल रहा है तो मैंने सोचा आज प्रधानमंत्री जी को खुश करें खुश करें और जो तीन किसान के बिल हैं खेती के बिल हैं उनके कॉंटेंट का और इंटेंट का कि बात करें हाँ बजट पर बोलेंगे बजट पर बोलेंगे आप शान्त हो जाएए फिस किसान का मुद्ध भी बजट का मुद्ध है आप उनका आदर कीजिए तो तो बात है कि इन तीनों का तीन कानूनों का कॉंटेंट और इंटेंट क्या है तो पहले कानून का कॉंटेंट क्या है पहले कानून का कॉंटेंट है कि कोई भी व्यक्ति देश में कहीं भी कितना भी आनाज सबजी फल खरीद सकता है जितना भी खरीदना चाहता है खरीद सकता है तो अगर अगर खरीदी देश में अनलिमिटेड खरीदी होगी तो मंडी में कौन जाएगा मंडी में कौन जाके खरीदेगा तो पहले कानून का कॉंटेंट मंडी को खत्म करने का है इसका लक्ष मंडी को खत्म करने का है दूसरे कानून का कॉंटेंट क्या है कि बड़े से बड़े उद्योग पती जितना भी अनाज जितना भी फल जितनी भी सब्जी स्टॉर करना चाहते हैं कोई लिमिट नहीं जितना वो होट करना चाहते कर सकते हैं दूसरे कानून का कॉंटेंट इसेंशल कॉमोडिटिज आक्ट को खत्म करने का दूसरे कानून का content जमा खोरी को unlimited तरीके से हिंदुस्तान में चालू करने का अब तीसरा भी कानून है तीसरा कानून का content तीसरा कानून का content जब एक किसान हिंदुस्तान के सबसे बड़े उद्योग पती के सामने जाकर अपने अनाज के लिए अपने सबजी के लिए अपने फल के लिए सही दाम मंगे तो उसे अदालत में नहीं जाने दिया जाएगा तीसरे कानून का content आपको याद होगा सालों पहले family planning का एक नारा था आपको याद होगा हम दो हमारे दो अब मैं intent की बात करता हूँ कानून के intent की बात आज क्या हो रहा है जैसे कोरोना दूसरे रूप में आता है वैसे ही या नारा दूसरे रूप में आया है आज इस देश को चार लोग चलाते हैं हम दो और हमारे दो जैसे उस टाइम उस टाइम नाम सब जानते हैं आप बोलो हम दो हमारे दो यह किसकी सरकार है हम दो हमारे दो की तो पहले कानून का intent बताता हूँ कि आप आसन को संबोदीत करें पहले कानून का intent माने सदर्श आप आसन को संबोदीत करें कि हमारे दो मित्रों में से एक जो सबसे बढ़ा मित्र है उसको पूरे हिंदुस्तान के अनाज फल और सबजी को भेचने का अधिकार यह है पहले पहले कानून का intent नुकसान किसका होगा नुकसान थेलेवानों का होगा नुकसान छोते भी अपारियों का होगा नुकसान जो लोग मंडी में काम करते हैं लाकों लोग उनका होगा अब चलिए दूसरे कानून की intent की बात करते हैं दूसरा कानून का intent दूसरे मित्र की मदद करने का है दूसरे मित्र का पूरे देश में अनाज फल और सब्सक्राइब की मनौपली ने जाई है आज दूसरा मित्र चालेश प्रतिशाद हिंदोस्तान का अनाज अपने साहिलों में रखता है ये कॉंग्रेस पारिशी पी पैठब नहीं है ये सदन है अगर बज़े आप चल पर साहिलोज में रखेगा ये कोई ये सबाब है ये प्रधान मंत्री कहते हैं सर मैं आए ओप्सिन मैं अधक्सि आपको करना चाता हुए प्रधान मंत्री कहते हैं मैं बता रहा हूँ एक भी पेटे माने सदेशे प्रधान मंत्री कहते हैं ति मैंने ऑप्शन दिया है हाँ आपने ऑप्शन दिया है तीन ऑप्शन दिये है पहला ऑप्शन भूप दूसरा ऑप्शन बेरज़गारी तीसरा ऑप्शन आतवत्या ये तीन ऑप्शन आपने दिये हैं अब देखिए मामला क्या है मामला यह है कि हिंदुस्तान का सबसे बड़ा बिजनस सबसे बड़ा वियकार एग्रिकल्चर का है 40 प्रतिशद अबादी इससे जीती है 40 लाग करोर रुपे का धंदा है दूसरे कानून का इंटेंट है कि एक व्यक्ति को आप पूरे देश के अनाज की स्टॉरिंग की मनौपली दे दो और जब किसान अपने अनाज के लिए सही दाम मांगने जाएगा तो जिसके पास स्टॉरिज की मनौपली होगी वो मार्केट में अनाज डालेगा और किसान से कम से कम पैसे में खरीद करेगा कि इस देश की जो रीड की हटी है किसान मजदूर चोटे दुकानदार वियापारी उस रीड की हटी को तोड़के तुक्डे करके दो मित्रों को दे दू सर रूल टू एटू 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 जब ये कानून लागू होंगे तो जो इस देश के किसान है इस देश के मजदूर है छोटे वियापारी है इनका धंदा बंद हो जाएगा इन में से किसानों की खेत चली जाएगी किसान को सही दाम नहीं मिलेगा चोटे दुकानदारों की दुकान बंद हो जाएगी और सिरफ सिरफ दो लोग हम और हमारे हम दो और हमारे दो इस देश को चलाएंगे हिंदुस्तान का फूड सिक्योरिटी का सिस्क्म है वो नश्ट हो जाएगा और पहली बार सालों बाद एक बार फिर पहली बार हिंदुस्तान के लोगों को भूख से मरना पड़ेगा रूरल एकॉनमी नश्ट हो जाएगी और ये देश रोजगार नहीं पैदा कर पाएगा ये नई चीज नहीं है ये आप मत सोचिए ये नया अटेम्ट है पहला अटेम्ट है ये पहला नहीं है ये काम प्रधान मंत्री ने हम दो हमारे दो के लिए पहले नोट बंदी में शुरू किया था पहली चोट नोट बंदी थी आइडिया किया था गरीबों से किसानों से मजदूरों से उनका पैसा लो बैंक में डालो और हम दो हमारे दो के जेम में डालो स्मॉल मीडियम सेक्टर को खतम कर दिया किसानों को बरबाद कर दिया वहाँ नहीं रुके फिर गए जी एस्टी गपर्ट सिंग टैक्स पांच अलग अलग टैक्स और फिर से उन्ही बिचारों पर आक्रमन उन्ही किसानों पर उन्ही मजदूरों पर उन्ही व्यपारियों पर आक्रमन फिर करोना आता है करोना के समय मजदूर चिला चिला के कहते हैं हमें बस का टिकेट दे दीजिए हमें ट्रेन का टिकेट दे दीजिए नहीं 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 तुम्हें नहीं मिलेगा तुम पेडल घर जाओगे मगर टैक्स माफ जरूर होगा जरूर होगा 15 उद्योग पतियों को टैक्स होगा तो पहले नोट बंदी फिर जी एस्टी फिर करोना के समय उन्हीं चार पांच दस लोगों को पूरा वा पूरा कर्जा माग दस लाग करोर रुपे हैं जो भी का कर्जा माग मगर हुआ क्या हिंदूस्तान हिंदूस्तान का रोजगार का जो सिस्टम है जो स्मॉल और मीडियम इंडिस्ट्री है वो खतम हो गई आज ये देश रोजगार नहीं पैदा कर सकता है सिद्धी से बात और आज नहीं कल भी ये देश रोजगार नहीं पैदा कर पाएगा क्योंकि आपने इस देश की रीड की हड़ी तोड़ दी है किसान की मज़दूर की चोटे दुकानदार की स्मॉल मीडियम बिजनस की रीड की हड़ी तोड़ दी है मगर ये मत समझिये कि एक किसानों का अंदोलन है ये किसानों का अंदोलन नहीं है आपको बात अभी समझ नहीं आई है ये देश का अंदोलन है और ये किसान सिर्फ रास्ता दिखा रहा है किसान अंदेरे में टॉर्च दिखा रहा है और एक आवाज से ये पूरा देश उटने वाला है पूरा देश एक आवाज से हम दो हमारे दो के खिलाफ उटने जा रहा है और ये याद रखिये मैं कह रहा हूँ लिक के ले लीजिए आप सोचते हो कि हिंदुस्तान के किसान को मजदूर को छोटे दुकानदार को अपने पैसे से अपने धन से परे कर सकते हो ये आप सोचते हो आप ये सोचते हो आप लिक के ले लो मुझसे किसान एक इंच पीछे नहीं हटने वाला है किसान आपको हटा देगा मजदूर आपको हटा देगा छोटा दुकांदार आपको हटा देगा मगर वो पीछे एक इंच नहीं हटने वाला आपको कानून वापिस लेना ही पड़ेगा अब बात करते हैं बजट की जब बजेट पर बातचीत करने का की बात उठी थी प्रेजिडेंट्स अड्रेस पे बात करने की बात उठी थी तो हमने कहा था विपक्ष ने कहा था हमें किसानों के आदर करने के लिए किसानों के सब्जेक्ट पे अकेला बोलने दीजिए एक साथ हम सम मिलके किसानों के मुद्धे पे बोलेंगे स्पीकर सर ने सरकार से पूछा और सरकार ने कहा नहीं किसानों के मुद्धे पार चर्चा नहीं होगी बजट पे होगी और प्रेसिडेंट अड्रेस पे होगी अलग चर्चा किसान के मुद्धे पे नहीं हो सकती तो प्रोटेस में मैं कह रहा हूँ मैं बजेट पे आज यहां टिपनी नहीं करने वाला हूँ मैं आज सिर्फ किसान के मुद्धे पे बोलूँगा और उसके बाद मैं अपना मूठ चुप कर दूँगा कि अंत्मे मैं कहना चाहता हूं कि जो 200 किसान शहीद हुए उनकी इन लोगों ने उनको इन लोगों ने श्रदान जली नहीं दी मैं सब सामसदों से कहना चाहता हूं मैं अपने बाशन के बाद दो मिनट शहीदों के लिए मौन रहूंगा आप मेरे साथ खड़े हो जाएए धन्यवाद